नमस्कार, आप सुन रहे हैं The Bollywood Radio और मैं हूं आपके साथ आकाश। दोस्तों, आज के इस पॉडकास्ट में बात rajesh khanna की दो ऐसी एक्ट्रेस की, हीरोइन की, जो जिन्होंने rajesh khanna के साथ अनगिनत सुपर डुपर हिट फिल्में दी। लेकिन वो कहते हैं ना कि एक कालखंड में दो परस्पर चल रही हीरोइन हो या हीरो हो या कोई भी कलाकार हो, उनमें प्रतिस्पर्धा होना लाजमी है और ये प्रतिस्पर्धा कभी-कभी हीरोइंस के बीच में कैट फाइट के रूप में बदल जाती है। कुछ ऐसा ही दिलचस्प किस्सा शर्मिला टैगोर और मुमताज़ के बीच है, जिन्होंने rajesh khanna के साथ एक से बढ़कर एक सुपर डुपर हिट फिल्में दी, जो भुलाए नहीं भूलेंगी। आज पचास साल बाद भी अगर हम rajesh khanna की बात कर रहे हैं, उनकी फिल्मों की बात कर रहे हैं, तो rajesh khanna की जब जब बात होगी, शर्मिला टैगोर और मुमताज़ से अलग हटकर rajesh khanna की कल्पना नहीं की जा सकती। यानी कि rajesh khanna की फिल्मों की अगर हम बात करेंगे तो आपको शर्मिला टैगोर और मुमताज़ पर बात करनी ही पड़ेगी। लेकिन सालों बाद मुमताज़ ने शर्मिला टैगोर के बीच अपनी दुश्मनी को लेकर एक इंटरव्यू में खुलकर बात की और उसी इंटरव्यू के हवाले से आज ये किस्सा हम आपको सुना रहे हैं कि कैसे rajesh khanna की दो हीरोइन आपस में लगभग एक ही कालखंड में साथ-साथ चल रही थीं और उलझते हुए, सुलझते हुए और सालों बाद जब मुमताज़ उन दिनों को याद करती हैं तो वो किस तरीके से उन पलों को याद करते हुए आज भी उस चीज़ को आ, कितना महसूस कर पाती हैं। क्योंकि मुमताज़ ने अपनी साथी एक्ट्रेस शर्मिला टैगोर के साथ किसी भी तरह के मनमुटाव से अब इनकार कर दिया है। अब वो कहती हैं कि ऐसी कोई बात हमारे बीच में नहीं है। हालांकि उन्होंने पहले कहा था कि वो दोस्त नहीं बन सकती और एक दूसरे के साथ घूम नहीं सकती, लेकिन अब उन्होंने साफ किया है कि उनके और शर्मिला टैगोर के बीच कोई दुश्मनी नहीं है। लेकिन उन्होंने ये भी याद किया कि जब वो दोनों rajesh khanna के साथ काम कर रही थीं तब भी उनके बीच किसी तरह की कोई प्रतिद्वंदिता नहीं थी। ये सब फिल्म मैगजीन और गॉसिप का हिस्सा था। मुमताज़ ने एक इंटरव्यू दिया हाल के दिनों में और उन्होंने कहा कि मैं उनका यानी कि शर्मिला टैगोर का बहुत सम्मान करती हूं। वो मुझसे कहीं ज़्यादा शिक्षित हैं, पढ़ी लिखी हैं, बुद्धिमान हैं। मैंने तो आठ साल की उम्र में काम करना शुरू कर दिया था, इसलिए मैंने काम के दौरान ही सब कुछ सीखा, चाहे वो शर्मिला टैगोर हों या कोई और हीरोइन। मुझे तो दरअसल उनसे बातचीत करने का उस दौर में समय ही नहीं मिला।
Mumtaz आगे कहती हैं, लेकिन हाँ, मैंने शर्मिला जी की तुलना में rajesh khanna के साथ ज्यादा फिल्में की हैं। जितनी फिल्में शर्मिला टैगोर और rajesh khanna की रही हैं, मैंने उससे ज्यादा फिल्में rajesh khanna के साथ की हैं। साथ ही Mumtaz ये भी कहती हैं कि अब ये भगवान का आशीर्वाद था कि काका के साथ मेरी एक भी फिल्म फ्लॉप नहीं हुई। और शर्मिला जी ने उनके साथ कई फिल्में की, कई सुपर डुपर हिट रही, लेकिन कई ऐसी फिल्में हैं जो फ्लॉप भी रही। और ये एक अंतर है जो मुझमें और शर्मिला टैगोर के बीच है। rajesh khanna के साथ काम करने को लेकर बात इसलिए चूंकि उस दौर में rajesh khanna का स्टारडम हम सभी जानते हैं कि चरम पर था। कोई भी बात rajesh khanna से शुरू होकर rajesh khanna पर ही खत्म होती थी। और ये दोनों हीरोइन Mumtaz और शर्मिला टैगोर उसी कालखंड में अपने आप को ग्रो कर रही थीं। और जब rajesh khanna की बात हुई तो Mumtaz ने साफ तौर पर कहा कि मैंने rajesh khanna के साथ जितनी भी फिल्में की हैं, दस की दस मेरी सुपर डुपर हिट रही, जबकि शर्मिला टैगोर के साथ ऐसा नहीं है। और Mumtaz ने आगे कहा कि rajesh khanna ने दोनों एक्ट्रेस के साथ काम किया, लेकिन वो उनके प्रति बहुत पॉजिटिव थे। Mumtaz ने कहा कि rajesh khanna ने कभी भी प्रतिद्वंदिता को बढ़ावा नहीं दिया। हम दोनों के बीच की कैट फाइट को कभी भी उन्होंने उसको और ज्यादा उस पर नमक नहीं छिड़का। और शर्मिला जी के खिलाफ एक शब्द भी कभी rajesh khanna ने नहीं कहा। साथ ही Mumtaz आगे ये भी कहती हैं, लेकिन जब मैं धर्मेंद्र जी या देव साहब देवानंद जैसे बाकी सितारों के साथ फिल्में साइन करती थी तो काका परेशान हो जाते थे, लेकिन उन्होंने अन्य अभिनेत्रियों के साथ काम किया, मैं कभी नाराज नहीं हुई। और उन्हें लगता है कि वो मेरे मालिक थे, लेकिन कोई बात नहीं, इसका मतलब था कि वो मेरी परवाह करते थे। और शायद ये बात शर्मिला टैगोर के साथ नहीं थी, ये बात सिर्फ मेरे साथ थी। इसलिए मैं कह सकती हूं कि rajesh khanna के मैं सबसे ज्यादा करीब रही। आपको बता दें कि एक पुराने इंटरव्यू में Mumtaz ने शर्मिला टैगोर के साथ अपनी प्रतिस्पर्धा के बारे में बात की थी और उन्होंने कहा था कि हीरोइनें दोस्त नहीं हो सकती। और उसी पर जब आगे दूसरे इंटरव्यू में उनसे सवाल पूछा गया कि आपने तो कहा था कि दो हीरोइन कभी भी दोस्त नहीं हो सकती, तो आपके और शर्मिला टैगोर के बीच में किस तरह के रिलेशन रहे और आज किस तरह के रिलेशन हैं, और इसके बारे में उन्होंने कहा कि देख, हाँ, ये मैंने कहा था कि हीरोइनें कभी दोस्त नहीं हो सकती, न तब न अब। हम साथ में डिनर या हैंग आउट नहीं करते थे और ये हमेशा से ऐसा ही रहा था। Mumtaz कहती हैं कि बाद के दिनों में चीज़ें बदलती हैं, अलग होती हैं, लेकिन ये बात सही है कि जिस दौर में हम काम कर रहे थे, दो दो शिफ्ट में काम करना पड़ता था, तो इतना मौका किसी के पास नहीं होता था कि वो आ, किसी के साथ जाके हैंग आउट करे, बाहर घूमे, पार्टी करे, वक्त इतना नहीं मिलता था।
और Mumtaz ने चूंकि 11 साल की उम्र में बॉलीवुड में डेब्यू किया था और लगभग 30 साल तक फिल्मों में काम किया और वो अक्सर अपने सहकर्मियों के बारे में अपने बेबाक बयानों के लिए सुर्खियों में रहती थी। और हालिया बातचीत के दौरान जब 77 साल की अब हो चुकी Mumtaz ने दिलीप कुमार और सायरा बानो के साथ काम करने के भी अपने अनुभव जो है वो साझा किए। उन्होंने कहा कि उनके साथ काम करना एक खुशी की बात थी। Mumtaz ने कहा कि शूटिंग के दौरान सायरा जी बहुत गर्मजोशी से पेश आईं। पहले सीन में मुझे दिलीप साहब को मारना था तो मैं डर गई। उन्होंने कहा कि तुम मुझे क्यों नहीं मारोगी, मुझे जोर से मारो। मैं पृथ्वीराज कपूर, शशि कपूर, महमूद साहब, सुनील दत्त साहब जैसे लोगों की आभारी रहूंगी, उनकी दयालुता को कभी भूलूंगी नहीं। हालांकि हमने इन्हें बहुत जल्दी खो दिया है। ये तमाम बातें कहते कहते Mumtaz भावुक हो जाती हैं। फिल्म इंडस्ट्री में सिर्फ फिल्में नहीं बनती, यहाँ रिश्ते भी बनते बिगड़ते हैं। कैमरे के पीछे बहुत कुछ होता है। कोई किसी को दिल दे बैठता है तो किसी का ब्रेकअप हो जाता है, किसी को सुख दुख बांटने के लिए दोस्त मिल जाता है तो किसी को दुश्मनी बर्बाद करके रख देती है। और बॉलीवुड के गलियारों में ऐसे ही कई किस्से हैं और ऐसा ही किस्सा जो Mumtaz और शर्मिला टैगोर का हमने आपको सुनाया, दोनों के बीच मनमुटाव की चर्चा आज भी होती है। और इसकी क्या वजह रही ये Mumtaz से जानने की जब कोशिश की गई तो उन्होंने बताया कि हमें तो कभी एक दूसरे के साथ बैठने का वक्त ही नहीं मिला, लेकिन हम दोस्त भी नहीं थे। दो हीरोइनें कभी दोस्त नहीं हो सकती। आपको बता दें कि Mumtaz का जन्म अब्दुल सलीम अस्कारी के घर में हुआ था, जो ड्राई फ्रूट्स के वेंडर थे। उनकी मां शादी हबीब आगा ईरान की रहने वाली थी और Mumtaz के जन्म के एक साल बाद ही उनके पेरेंट्स का डिवोर्स हो गया था। उनकी एक बहन भी हैं जिनका नाम मल्लिका है। उन्होंने रेसलर और इंडियन एक्टर रंधावा से शादी की थी, जो एक्टर रेसलर दारा सिंह के छोटे भाई थे। Mumtaz ने साल उन्नीस सौ अट्ठावन में पहली फिल्म की थी जिसका नाम था सोने की चिड़िया। वो बतौर चाइल्ड आर्टिस्ट इस फिल्म में नजर आई थीं। इसके बाद टीनेजर के रूप में उन्होंने साठ के दशक में काम करना शुरू किया। फिर वो कई फिल्मों में सपोर्टिंग रोल्स में नजर आईं। Mumtaz ने दारा सिंह के साथ पंद्रह से सोलह फिल्मों में काम किया, जिसकी वजह से वो स्टंट करने वाली एक हीरोइन भी बन गई थी। और यहीं से उनके करियर का ग्राफ गिरने लगा, क्योंकि उन्हें बी ग्रेड हीरोइंस की कैटेगरी में उनका मूल्यांकन होने लगा। लेकिन उन्होंने इसे अच्छी तरह से संभाला और अपनी इमेज को बदल डाला। Mumtaz ने rajesh khanna के साथ ब्लॉकबस्टर फिल्में की, फिरोज खान के साथ काम किया। शम्मी कपूर और शशि कपूर भी उनके साथ काम करने के लिए तैयार हो गए, जो पहले हिचकते थे।
धर्मेंद्र से लेकर जितेंद्र तक कई ऐसे एक्टर थे जिन्होंने मुमताज़ के साथ काम करने से मना कर दिया था। लेकिन बाद में उनका टैलेंट देखकर सभी का नज़रिया बदला और ये होता है। मुमताज़ उस दशक में टॉप एक्ट्रेसेस में शुमार हो गई थी और उस समय फ़िल्म इंडस्ट्री पर रेखा, हेमा मालिनी, शर्मिला टैगोर, जया भादुड़ी, जया बच्चन जैसी एक्ट्रेसेस का एक तरीके से एक, एक छत्र राज हुआ करता था। और उस दौर की फिल्मी मैगजीन्स पर अगर गौर करें तो मुमताज़ और शर्मिला टैगोर में कभी बनती नहीं थी। और इस पर मुमताज़ ने एक बार कहा था कि यह मुकाबला नहीं था, वो गोल्डन स्पून के साथ पैदा हुई थी। उनकी पहली मूवी शम्मी कपूर कश्मीर की कली थी शम्मी कपूर के साथ, और वो तुरंत स्टार बन गई थी। मैंने ब्रह्मचारी जैसी फ़िल्मों में शमी जी के साथ सपोर्टिंग रोल करके शुरुआत की थी। शर्मिला और मैंने दोनों ने rajesh khanna के साथ फ़िल्में की और शायद इसलिए मीडिया ने बकवास भी लिखा मेरे बारे में। लेकिन सच ये है कि हीरोइनें कभी दोस्त नहीं हो सकती, तब भी नहीं और अब भी नहीं। ना तो हम साथ में कहीं बाहर जाते हैं, ना कभी खाना खाते हैं, ना नाश्ता करते हैं, हमने कभी हैंग आउट नहीं किया और हमेशा से ऐसा रहा है। मुमताज़ का नाम कई एक्टर्स के साथ भी जुड़ा और जब उनसे पूछा गया कि क्या स्टार वाइफ्स उनकी खूबसूरती से जलती थीं, इस पर उनका कहना था कि मुझे नहीं पता कि मेरी वजह से स्टार वाइफ्स इनसिक्योर थी, मगर एक औरत दूसरी खूबसूरत औरत को देखकर ज़रूर जलती है। इसके ऊपर सब मेरे साथ अच्छे थे। मैंने कभी ये जानने की जहमत नहीं उठाई कि उन्होंने मेरी पीठ पीछे क्या कहा। मुमताज़ का नाम शम्मी कपूर के साथ जोड़ा गया। बताया जाता है कि वो उनसे शादी करना चाहते थे और इस बारे में मुमताज़ ने कहा था कि जब हम ब्रह्मचारी मूवी की शूटिंग कर रहे थे तब मैं 18 साल की थी और शम्मी कपूर के प्यार में भी थी। और शम्मी कपूर एक भाई चार्म हुआ करते थे, बड़े सितारे थे, कोई भी उनके साथ काम करने के लिए बेकरार रहता। वो चाहते थे कि मैं अपना करियर छोड़ दूं, लेकिन मैं इसके लिए तैयार नहीं थी। मेरे पास जिम्मेदारी थी, परिवार को देखना था। मैंने बूंद जो बन गई मोती फिल्म के दौरान अपनी मां को खो दिया था। मुमताज़ ने फिल्मी दुनिया को अलविदा कहने के बाद और करियर के पीक पर मुमताज़ ने करियर को अलविदा कहा। ऐसा आमतौर पर कोई हीरोइन कहेगी नहीं, लेकिन मुमताज़ ने बिजनेसमैन मयूर माधवानी से साल 1974 में शादी की, जब उनका करियर बिल्कुल शिखर पर था। दोनों की दो बेटियां हैं, इनमें से एक नताशा ने फिरोज खान के बेटे फरदीन खान से साल 2006 में शादी की। और एक जानकारी आपको दे दें कि चौवन साल की उम्र में मुमताज़ ने ब्रेस्ट कैंसर से जंग भी लड़ी और जीती भी। सुनते रहिए The Bollywood Radio, सुनता है सारा इंडिया।